हाई फ्रेंड्स ममाज जावा में आपका स्वागत है आज मैं बताने जा रही हूँ बिहार की फेमस जिस लिट्टी लिट्टी बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे आटा और आटे में जैसे मैंने थोड़ा सा पानी पहले से मिला दिया है अब इसमें आप स्वात के नुसा आप इसमें नमक डालेंगे और रिफाइन डालेंगे थोड़ा सा रिफाइन डालेंगे और इसके बाद थोड़े फोड़े पानी लेकर आप इसे गूधेंगे ध्यान ये रखना है कि जो लिट्टी बनाई जाती है उस लिट्टी का जो डोव होता है वो हाड होता है इसे क्वाफ्ट कूर देंगे अ míd eliminate से हम इसका डोग बना रहे हैं थोड़ थोड़े पानी डालकर आप देखें आप आप देख रहे हैं काफी कडा हम दो बना रहे हैं यह आप डिस तयार है यह लीगैशर नुक्तो कोरिण करेंगे में लिट्टी में डालने के लिए सत्तू की फिलिंग तयार करेंगे आईए आपको अब हम ये बताएं कि लिट्टी के अंदर जो सत्तू की फिलिंग करेंगे उसमें क्या-क्या सामगरी की जरुवत होगी ये मैंने देखिए 400 ग्राम चने का सत्तू लिया है कोई मिक्स नहीं करना कुछ भी 400 ग्राम शुद्ध चने का सत्तू है इसमें हम डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार नमक आप थोड़ा हिसाब से डालें क्योंकि अल्रड़ी हमारा नमक आटे में भी था इसके बाद हम डालेंगे अजवाइन और थोड़ा सा कलॉनजी कद्दू कस किया हुआ अध्रक एक इंच काटुकड़ा है जिसका मैंने कद्दू कस कर रखा है यह लहसन बारीक कटा हुआ लहसन धरियापत्ती बारीक कटी हुई प्याज बारीक कटा हुआ अगर आप आज नहीं खाते लहसर नहीं खाते तो आप इसे इसकी भी कर सकते हैं इसको हम मैश करेंगे जो खास एक बहुत important ingredient है इसका वो है सरसो तेल, कच्चा सरसो तेल अब हम इसमें डालेंगे कच्चा सरसो तेल और अब इसे आप अच्छे से मिला लें पानी हम तब तक नहीं डालेंगे जब तक आवेशकता ना हो आप इसे मिला लें कोशिश करें कि ये नीम्बू के रस और सरसो तेल से ही मिक्स हो जाए अगर जलूरत पड़े तो हम थोड़ा बहुत पानी डालेंगे इसमें हम थोड़ा मिर्च डालेंगे और मिर्च डालके फिर हम इसे मिक्स करेंगे आप मिर्च चाहे तो साथ में भी डाल सकते थे ये देखिए इसको हम घिला ने करें अभी तक हमने इसमें पानी नहीं डाला है अगर आपके पास अचार का मसाला आम के अचार का मसाला है तो आप इसमें थोड़ा आम के अचार का मसाला डाल भी सकते हैं जिससे भी स्वाद काफी बढ़िया आता है तो मेरे पास आम का अचार का मसाला है थोड़ा समय आम के अचार के मसाला का डाल रही हूँ मसाला और फिर इसको mix कर रही हूँ, यह देखी ऐसे, note होने वाली जो बात है वो यह है कि इसमें अभी तक मैंने पानी नहीं डाला है, अब इसको हम थोड़ी देर तक set होने के लिए छोड़ देंगे, प्याज से पानी कुछ निकल जाएगा तो यह set हो जाएगा, अगर उसके बाद आप भी आविशक्ता पड़ी तब हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, अब देखिए लिट्टी चोखा के बिना बिल्कुल अच्छी नहीं लगती खाने में, तो आपको मैं फटा-फट बता दो चोखा कैसे बनाते हैं लिट्टी के लिए, इसके लिए मैंने एक मीडियम साइ इसके टमाटर हैं और दो चोटे-चोटे आलू जिनको बॉल किया है, आलू को बॉल करके, पील करके मैश कर लिया है, बैगन को पील करके, इसमें मिक्स कर दिया है, और दो टमाटर को, जिनको मैंने भूना है, उसको मिक्स कर दिया है, अब इसमें हम डालेंगे नमक, स्वा बारिक कटेवे, कद्दू कस किया हुआ अद्रख और बारिक कटीवे धन्या की पत्ती इसमें भी जो हमारा में इंग्रीडियंट एक इंपॉर्टन इंग्रीडियंट है वो है कच्छा सरसोकाते लिए जरू डालेंगे आप उसके बाद आप इसको मिक्स करेंगे हाथों से मिक्स कर दें यह हमारा चोखा तयार हो गया है यह अब फिर से देखिए आप यह सत्तू जो है इसमें हम थोड़ा सा अभी तक सेट हो चुका है लेकिन मुझे लगता है थोड़ी पानी क्या विशकता है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी मिलाओंगी और पानी मिलाने के बाद इसको फिर से मैश करूंगी अब आईए आटे को देख लिए हमारा आटा सेट हो गया है अब इस आटे की छोटी-छोटी हम लोई बनाएंगे चोटी-छोटी बॉल्स बनाएंगे इस तरीके से और फिर इसमें हम सत्तू को फिल करेंगे छोटे-छोटे बॉल्स बन आए हाथ में तो थोड़ा आप सुखा आठा भी ले सकते हैं और इसमें हम यह जो सत्तू का मिक्चर बनाया था मैंने यह सत्तू का मिक्चर इसमें हम ऐसे फिल करेंगे और उसके बाद इसे आप क्लोस कर दें इस तरीके से क्लोस कर दें इस तरीके से दूसरा भी हम बना ले यह देखिए कटोरी सी बना ली और इसमें सत्तु को अंदर फिल कर दिया थोड़ा और सत्तु डालूंगी मैं और इसको आप क्लोज कर दीजे अगर आपको लग रहा है कि आटा चिपक रहा है हाथ में तो आप सुखा आटा भी यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से अब देखिए इस तरीके से मैंने सारी की सारी इस तरीके से लिट्टियां बना ली यह सारी की सारी लिट्टियां मैंने इसी तरीके से बना ली अब यह लिट्टि हम ओपले में भी बना सकते हैं और हम इस तरीके के ओवन में भी बना सकते हैं तो मैं इसे इस मिने आज पर heat किया और यह लिट्टी या आज पर ही बनेगी क्योंकि डाइरेक्ट यह आघ के कंॉंटार्ट में नहीं है इसमें पर उपर एक प्लेट पड़ा है इस पर हम लिट्टी रख रहे हैं इस तरीके से आप लिट्टी को धीरे घिरे करके इस पर सजा दें को इस तरीके से सारी लिटियां मैंने इस पर रख दी हैं, ओवेन हमारा काफी हीट हो चुका है, अब हम इस ओवेन को ढख देंगे और बीच-बीच में चेक करते रहेंगे और उलटते-पलटते रहेंगे देखे, circum expensive अब 5 मिनट हो गए हैं, अब हम इसे चेक कर लेंगे यह बीच वाला हमारा लेखियें हो गया है इस से खीट मे करते जाएंगे और फिर करते और फिर ढग देंगे हम इसे इसे आप जो हमने चोखा बनाया था चोखा के साथ सर्फ करें और लिट्टी को मख्षन के साथ सर्फ करें मख्षन को ऐसे आप इसके ऊपर रब कर दें बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में एक टिप में आपको यहां देना चाहूंगी, अगर आपके पास यह आवेन नहीं है, तो परिशान होने की को जरूरत नहीं, जैसे मैंने लिट्टी बनाया था, लिट्टी को आप गरम पानी करके बॉयल कर दें, और बॉयल करके जब लिट्टी पक जाए, तो उसे आप तेल म मैं शेयर करूंगी, लिट्टी को कैसे उबाल कर हम फ्राइ कर सकते हैं, तो अगर आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज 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 लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूले, तभी मेरा मनुवल बढ़ेगा, और मैं और अच्छी अच्छी सी रेसिप पोस्ट करती रहूंगी, थैंक यू